हेलो स्टूडेंट्स, तो मैं हूं प्रणय और आप सभी का स्वागत है हमारे YouTube channel M for medico में। तो आज अपन देखने वाले फिजियोलॉजी का सबसे इंटरेस्टिंग टॉपिक यानी ब्लड ग्रुप। ब्लड ग्रुप यानी क्या होता है? कोई लोग बोलते हैं मेरा ब्लड ग्रुप ए है, तो कोई बोलते हैं मेरा ब्लड ग्रुप बी है। यानी वो क्यों और ए बी ऐसे डिस्टिंग्विश अपन करते हैं? अगर किसी को गलत ब्लड ट्रांसफ्यूज किए तो क्या होगा, क्या नहीं, क्या रिएक्शंस होंगे अपने बॉडी में, क्या अपने को डिसीज होंगे। तो आज अपन ये इस वीडियो में देखने वाले हैं। तो चलो फिर अभी शुरू करते हैं। तो आज अपन देखने वाले ब्लड ग्रुप। तो ब्लड ग्रुप में सबसे पहले अपन देखने वाले हैं introduction, ABO blood group system, RH factor और importance knowledge of blood group. यानी वो नॉलेज की हमने ब्लड ग्रुप की स्टडी करेंगे, उसमें अपने को क्या नॉलेज मिलने वाला है वो अपन देखने वाले हैं। तो अपन शुरू करते हैं इंट्रोडक्शन से। तो इंट्रोडक्शन में अपन सबसे पहले देखते हैं discovery of blood group by the Australian scientist Karl Landsteiner in 1901। यानी अपने जो ब्लड ग्रुप की जो यानी इन्वेंशन किया था ऑस्ट्रेलियन साइंटिस्ट है कार्ल लैंडस्टीनर, इन्होंने उसकी डिस्कवरी किया था इन नाइनटीन नाइनटीन वन में। तो ये इंट्रोडक्शन पार्ट हुआ। तो आज अपन इसके बाद में देखने वाले हैं कि ABO blood group system, यानी अपने में जो ABO blood group system है वो अपन यहाँ पे अभी देखने वाले हैं। ABO blood, blood, blood group system, the determine of the ABO blood group depends upon the immunological reaction between antigen and antibody. तो मैं अभी ये आपको सेंटेंस बता रहा हूँ, फिर इसको मैं अभी एक्सप्लेन भी करके दूंगा। कहने अपन जो ABO blood group system है वो डिपेंड्स काय पे करते हैं, इम्यूनोलॉजिकल रिएक्शन काय में, एंटीजन और एंटीबॉडी में। Landsteiner found the antigen A and B on the surface of RBC. उन्होंने आरबीसी के सरफेस पर एंटीजन ए और एंटीजन बी देखा। एंटी, एंटीजन को क्या बोलते हो, एग्लूटिनोजेंस। यानी वो एग्लूटिनोजेंस यानी क्या होते हैं, वो cause the capacity of agglutination of RBC, वो आरबीसी का एग्लूटिनेशन करता है। And corresponding antibodies, antibody A and antibody B in the plasma, यानी वो और इनके करस्पॉन्डिंग एंटीबॉडी ए और एंटीबॉडी बी भी है, एंटीबॉडी ए और एंटीबॉडी बी है प्लाज्मा में प्रेजेंट रहती है। तो मैं अभी इसको चलो आपको एक्सप्लेनेशन करके समझा के बताता हूँ। तो अपन ने अभी देखा कि जो लैंडस्टीनर थे इन्होंने बताया था कि अपने ब्लड में आरबी, आरबीसी के सरफेस पर कुछ एंटीजन रहते हैं और उसके रिलेटेड उसके अपोजिट ही प्लाज्मा में एंटीबॉडीज रहते हैं। तो सपोज करो, सपोज करो कि ये पूरा ब्लड है, ये पूरा ब्लड है और वहां पे एक आरबीसी है। सपोज ये आरबीसी है, और इस आरबीसी के सरफेस पर एंटीजन ए और एंटीजन बी, यानी जो एंटीजन रहते हैं, एक प्रोटीन मॉलिक्यूल रहते हैं, वो आरबीसी के सरफेस पर पाए जाते हैं। और वहां पे उसके अपोजिट में अपने Blood में प्लाज्मा में उसके अपोजिट, जैसा ये Blood है वो Blood के प्लाज्मा में उसके अपोजिट एंटीबॉडी प्रेजेंट रहते हैं। सपोज करो अगर किसी का blood group, blood group A है, तो सपोज करो अगर किसी का ब्लड ग्रुप ए है तो उसके आरबीसी के सरफेस पर एंटीजन ए रहेगा और उसके अपोजिट ही उसके प्लाज्मा में यानी Blood के प्लाज्मा में एंटीबॉडी बी रहेंगी, तो यानी उसका जो ब्लड ग्रुप रहेगा वो ए रहेगा। ऐसे अपन लैंडस्टीनर ने ऐसे अपने को एक्सप्लेनेशन करके बताया है। यानी अभी जो मैंने आपको एक्सप्लेनेशन करके बताया वही लैंडस्टीनर का लॉ बोल रहा है। यानी पर्टी, पर्टिकुलर जो एग्लूटिनोजेन रहता है यानी एंटीजन रहता है वो प्रेजेंट रहता है इन आरबीसी। जो मैंने आपको बताया जो एंटीजन है वो आरबीसी पर प्रेजेंट रहता है, यानी ये देख लो आप, ये जो एंटीजन है वो जो ये एंटीजन है आरबीसी के सरफेस पर प्रेजेंट रहता है, आपने देख लिया होगा। और क्या बोलता है उसको एग्लूटिन, यानी वो एग्लूटिन उसको क्या बोलते हैं, एग्लूटिन बोलते हैं, एग्लूटिनोजेन यानी जो एग्लूटिनेशन Blood का क्लॉटिंग करेगा उनको एंटीजन एग्लूटिन बोलते हैं। और जो उसके और करस्पॉन्डिंग उसके opposite antibody present in serum plasma, मैंने आपको अभी बताया था जो है ना ये, आ, एंटीबॉडी रहती है ये Blood में अपने को उसके प्लाज्मा में पाई जाती है। एंड दूसरा पॉइंट में बोलता है particular antigen is absent in RBC but the corresponding agglutination must be present. यानी अभी मैं इसका आपको, आ, आपको इसको यानी मैं सेंटेंस को समझा के बताता हूँ। यानी लैंडस्टीनर का लॉ बोल रहा है कि अगर अपने आरबीसी के सरफेस पर अगर एंटीजन प्रेजेंट नहीं भी रहेगा, अगर अपने आरबीसी के सरफेस पर एंटीजन प्रेजेंट नहीं भी रहेगा तभी भी उसके अपोजिट में, उसके अपोजिट में जो अपने सीरम यानी अपने सीरम में यानी प्लाज्मा में उसके अपोजिट वाली एंटीबॉडी प्रेजेंट रहेंगी। यानी आरबीसी के सरफेस पर एंटीजन नहीं भी रहेगा तभी भी उसके अपोजिट में यानी एंटीबॉडी प्रेजेंट रहेंगी। ऐसे यानी लैंडस्टीनर का लॉ बोल रहा है। अपन ने देखा ये वाला अभी जो सेंटेंस जो मैं आपने आपको समझा के बताया हूं। और ये बोल रहा है law is not applicable to R H factor. यानी जो ये सेकंड पॉइंट है, particular antigen is absent in RBC but the corresponding agglutinins must be present, यानी जो एग्लूटिन रहता है वो प्रेजेंट रहेगा एंटीजन प्रेजेंट नहीं रहने के बाद भी। तो ये जो सेकंड लॉ है ये अप्लीकेबल नहीं करता आर एच फैक्टर के लिए। यानी अपन ये देखेंगे अभी आर एच फैक्टर यानी एक नया ब्लड ग्रुप का टाइप है, तो आज अपन इसको दूसरे वीडियो में देखेंगे। तो अपन अभी देखते हैं ABO blood group system, यानी ABO Blood Group यानी क्या होता है, कैसा रहता है, क्या रहता है, तो अपन अभी देखने वाले। Based on the presence और एब्सेंस ऑफ एंटीजन, यानी मैं आपको एंटीजन एंटी एंटीबॉडी आपको अभी समझा के बताया, यानी यानी जो प्रेजेंट रहेगा एंटीजन और एंटीबॉडी डिवाइडेड इनटू फोर ग्रुप, यानी जो आरबीसी के सरफेस पर, यानी जो ये आरबीसी है, आरबीसी के सरफेस पर जो यानी जो एंटीजन्स रहेंगे, एंटीजन ये एंटीजन बी यानी जो प्रेजेंट रहेंगे इनके प्रेजेंस में अपन इन ब्लड ग्रुप को ABO Blood Group System को अपन अभी निकालने वाले हैं। तो यानी इसके, इसमें अभी इसके चार पार्ट पड़ते हैं, blood group A, blood group B, blood group A B और ब्लड ग्रुप ओ। तो यानी ऐसे चार ग्रुप्स डिवाइड होते हैं। तो अपन अभी सभी को अभी एक एक करके देखने वाले हैं। Group, group blood group A में एंटीजन इन, एंटीजन इन आरबीसी ये रहेगा, उसके देखो एंटीजन, एंटीजन ये रहेगा, आरबीसी के सरफेस पर एंटीजन ये रहेगा और उसके एंटीबॉडी इन सीरम, और एंटीबॉडी इन सीरम उसके अपोजिट में रहेंगी बी, एंटीबॉडी बी उसके सीरम में प्रेजेंट रहेंगी। यानी जो ऐसा ये यानी एंटीबॉडी बी है ये इसे अपने ब्लड के सीरम में प्रेजेंट रहेंगी इसके अपोजिट वाली। तो अपन इसको कौन सा ब्लड ग्रुप बोलेंगे, इसको बोलेंगे अपन ये ब्लड ग्रुप। वैसे अपन B blood group, antigen in RBC B, अभी जो आरबीसी है उसके सरफेस पर ये एंटीजन बी रहेगा और वैसे उसके आ, प्लाज्मा में उसके अपोजिट एंटीबॉडी ये रहेंगी उसके अपोजिट वाली, तो इसको अपन बोलेंगे ब्लड ग्रुप बी। वैसे ही ये बी यानी ए बी ब्लड ग्रुप का क्या है, जो यानी आरबीसी के सरफेस पर ये दोनों भी, दोनों भी एंटीजन अगर प्रेजेंट रहे, एंटी, एंटीजन ए और एंटीजन बी, और उसके यानी अपोजिट में यानी इसके अपोजिट में एक भी यानी एंटीबॉडी इसके सीरम में कोई प्रेजेंट नहीं रहेंगी, नहीं ये रहेंगी नहीं बी रहेंगी, तो अपन इसको बोलेंगे ब्लड ग्रुप ए बी। और क्यों नहीं रहेंगी मैं ये भी आपको बाद में एक्सप्लेन करता हूं। और उसके बाद में अपन देखेंगे blood group O. Blood group O में जो अपनी ये आरबीसी है, आरबीसी के सरफेस पर अपने को एंटीजन देखने ही नहीं मिलेगा, लेकिन उसके सीरम में यानी वो प्लाज्मा में अपने को दोनों भी एंटीबॉडी देखने को मिलेंगी, तो इसको अपन बोलेंगे एंटीबॉडी ब्लड ग्रुप ओ। अपन अभी देखने वाले determination of ABO Blood Group System. यानी अपन ने तो ये देखा कि ब्लड ग्रुप ये है, किसी का बी है, लेकिन अपन कैसे पहचानेंगे, क्योंकि सभी का ब्लड तो रेडी होता है, तो अपन कैसे पहचानेंगे, उसका डिटर्मिनेशन कैसे करेंगे कि वो ब्लड ग्रुप ए है बी है कैसा है, तो आज अपन यहाँ पे देखने वाले। तो उसका जो प्रिंसिपल रहता है, प्रिंसिपल वो जो मेन प्रिंसिपल है उसका बोलते हैं प्रिंसिपल एग्लूटिनेशन। एग्लूटिनेशन इसका मतलब ये होता है कि अगर अपने को अपना ब्लड अपने बॉडी के अंदर यानी वो कोआगुलेट होता है, ब्लड कोआगुलेट होने के कारण उसको अपन एग्लूटिनेशन करते हैं। उसका बेसिक प्रिंसिपल ये है कि यानी वो एग्लूटिनेशन, कभी भी ध्यान में रखने का उसका बेसिक प्रिंसिपल पर डिटरमाइन करे तो ब्लड क्लॉट होगा यानी एग्लूटिनेशन होगा, उसको डिटरमाइन करना है तो अपने को यानी अंदर नहीं लेकिन वो लैब में, तो अपन अभी यहाँ पे देखने वाले हैं। Agglutination reaction occur when the same antigen and antibody mix. अगर एग्लूटिनेशन कब होगा बोलते हैं agglutination reaction when the same antigen and antibody mix. देखो सपोज ये एंटी, अ, एंटीजन, एंटीजन बी है, तो अगर इसका एंटीजन बी है तो एंटीजन बी और एंटीबॉडी बी, इन दोनों की रिएक्शन होंगी। ये दोनों देख, एंटीजन और एंटीबॉडी, ये दोनों एक में के अपोजिट है, ये अपोजिट है तो दोनों एक, एक से रिएक्शन करेंगे और रिएक्शन करेंगे और ब्लड को क्लॉट कर देंगे। तो यानी इसके अपन बेसिस पर अपन यहाँ पे ये ब्लड का, ब्लड ग्रुप का डिटर्मिनेशन करने वाले हैं। तो यानी ये अग्लूटिनेशन रिएक्शन यहाँ पे सेम सेम इसमें हो जाएंगी। तो अभी इसके लिए अपन लैब में करके देखेंगे कि किसका ब्लड ग्रुप है, तो उसको रिक्वायरमेंट क्या होना चाहिए। तो उसके रिक्वायरमेंट के लिए अपन देखने वाले हैं रिक्वायरमेंट फॉर द डिटर्मिनेशन। क्या बोलते हैं, एंटी सीरम ए और एंटी सीरम बी। अब सर बोलेंगे कि एंटी सीरम ए यानी क्या होता है, तो एंटी सीरम ए यानी उस एंटी सीरम एक यानी लिक्विड रहता है जहाँ पे एंटीबॉडी ये रहती है, और एंटी सीरम बी यानी ऐसा लिक्विड रहता है जहाँ पे एंटीबॉडी बी रहती है। तो मैं अभी वो आपको दिखाने वाला हूँ कि एंटी सीरम ए और एंटीबॉडी एंटी सीरम बी कैसे रहते हैं, वो कैसे बॉटल्स रहते हैं। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं जो मैंने आपको बोला था कि एंटी सीरम, एंटी सीरम और डिटर्मिनेशन के लिए अपने को हेल्प में आते हैं कि ब्लड ग्रुप का डिटर्मिनेशन कैसे करें। तो देखो यानी ऐसे बॉटल्स रहते हैं अपने लैब में, तो वहाँ पे जो एंटी सीरम, एंटी सीरम ये रहता है वहां पे उसकी जो एंटीबॉडी रहती है यानी उस लिक्विड में एंटीबॉडीज रहते हैं। जैसे एंटी सीरम ये है तो वहां पे एंटीबॉडी ये रहेंगी, और एंटी सीरम जैसे यानी बी है, यानी जो एंटी सीरम ये बी है तो एंटी सीरम बी में वो उसकी यानी ये एंटीबॉडी बी रहेंगी। तो यानी ये ऐसे एंटी सीरम रहते हैं अपने लैब में वो डिटर्मिनेशन ऑफ ब्लड के लिए। तो मैं आपको अभी यानी यहाँ पे प्रोसीजर समझा के बता रहा हूँ कि यानी जो प्रोसीजर रहते हैं यानी ब्लड ग्रुप डिटर्मिनेशन के, यानी एंटी सीरम कैसे डालते हैं यानी ब्लड में, तो मैं आज आपको यहाँ पे बताने वाला हूँ। तो सबसे पहले अपन एंटी सीरम, अ, ए लेते हैं दो ड्रॉप, और यहाँ पे, अ, स्लाइड पे लेते हैं दो ड्रॉप एंटी सीरम ए, और वहां पे अपन एंटी सीरम, अ, ए डालने के बाद वहां पे डालते हैं अपन ब्लड डालते हैं। ब्लड डालने के बाद अगर वहां पे एंटीजन, अ, एंटीजन एंटी सीरम ए के साथ अगर ब्लड क्लॉट हुआ, सपोज यहाँ पे क्या है, अगर, अ, यहाँ पे एंटी, एंटीबॉडी, एंटीबॉडी ये प्रेजेंट रहती है एंटी सीरम ये में, तो अगर एंटीजन और एंटीबॉडी ए की अगर रिएक्शन हुआ, अगर ए रिएक्शन हुआ तो यानी वो ब्लड ग्रुप क्या रहेगा, ये रहेगा। अगर ब्लड वहां पे कोagulation हुआ तो यानी, यानी वो क्या रहेगा, ब्लड ग्रुप ये रहेगा। वैसे ही यानी जो ये ब्लड ग्रुप, अ, एंटी सीरम बी है वहां पे कंटेनिंग एंटीबॉडी बी है, और वहां पे एंटीजन अगर इसके अपोजिट वाला आया और वहां पे क्लॉट हुआ अपने स्लाइड पर, तो यानी वो ब्लड ग्रुप क्या रहेगा, बी रहेगा। यानी ऐसे ही अपन एंटीजन अगर सरफेस में रहेगा प्रेजेंट के तो ऐसे डिटर्मिनेशन होगा। तो ऐसे यानी लैब में अपन ऐसी प्रोसीजर करते हैं with the help of anti serum A and anti serum B. तो अपन ये सभी अपन ये चार्ट में अभी समझेंगे।
मैंने आपको अभी सभी को यानी प्रोसीजर समझा के बता दिया, तो अपन अभी रिजल्ट देखते हैं कि यानी रिजल्ट क्या होगा, तो मैं अभी आपको समझा के बताता हूँ। If the agglutination occur with the anti serum A, जो अपना एंटी सीरम था ए, उसके साथ अगर, अगर एग्लूटिनेशन होगा तो ब्लड का अगर एग्लूटिनेशन एंटी सीरम ए के साथ होगा तो ब्लड ग्रुप अपन उसको ए बोलेंगे। अगर agglutination occur with the anti serum B, अगर एंटी सीरम के साथ बी के साथ हुआ तो उसको ब्लड ग्रुप अपन बी बोलेंगे। अगर agglutination occur with the both, यानी जो यानी दोनों भी अगर एंटी सीरम है इनके साथ अगर दोनों के साथ अगर ये एग्लूटिनेशन हुआ तो अपन उसको क्या बोलेंगे, एंटी सीरम, यानी उनको ब्लड ग्रुप अपन क्या बोलेंगे, ब्लड ग्रुप ए बी। अगर agglutination does not occur in the both antiserum, अगर वो दोनों भी, अ, एंटी सीरम के साथ अगर एग्लूटिनेशन यानी ब्लड क्लॉट नहीं हुआ तो अपन उसको ब्लड ग्रुप बोलेंगे ओ। तो अपन यानी ऐसे डिटरमाइन करते हैं। तो इस चार्ट में आप अभी सभी जन देखो, यानी मैं सबसे पहले यहाँ पे अपन ने एंटी सीरम ए और एंटी सीरम बी के यानी अपन सबसे स्लाइड है और स्लाइड में जो राउंड वाले व्हाइट कलर के है, यानी अपन यहाँ पे, आ, स्लाइड में अपन यहाँ पे एंटी सीरम बी डाला और एंटी सीरम ए डाला, और एंटी सीरम डालने के बाद अपन यहाँ पे ब्लड डाला और यहाँ पे भी ब्लड डाला। तो यानी जो यहाँ पे देखो ये आरबीसी का साइज यहाँ पे क्या है, राउंडेड है, और यहाँ पे क्या हुआ, ये क्लॉट हुआ, यानी ये पूरा सभी का यहाँ पे क्लॉट हुआ। तो यानी एंटीजन एंटीबॉडी रिएक्शन हुई, एंटीजन एंटीबॉडी रिएक्शन हुई, इसका मतलब वो यानी क्या हुआ, यहाँ पे ब्लड ग्रुप ए एंटीजन ए के साथ रिएक्ट हुआ, यानी यहाँ पे ब्लड ग्रुप कौन सा रहेगा, ये रहेगा। यानी क्या बोलते हैं, blood group A agglutination with anti antibody B, यानी जो एंटी, एंटी सीरम रहता है एंटीबॉडी आपको पहले ही बताया था, तो यानी यहाँ पे क्या अपन बोलेंगे कि यानी ये ब्लड ग्रुप ये है। वैसे ही ये सेकंड, सेकंड देखेंगे, सेकंड देखने के बाद क्या है यहाँ पे एंटी सीरम ये में यानी ये जो है आरबीसी शेप वैसे का वैसा है, लेकिन एंटी सीरम बी में क्या है, वो ब्लड कोगुलेट हुआ, ब्लड कोगुलेट हुआ, इसका मतलब वो ब्लड, ब्लड ग्रुप क्या है, बी है, यानी एंटी सीरम बी में एंटीबॉडी बी है और एंटीजन बी का रिएक्शन हुआ, इसका मतलब यानी, यानी ब्लड ग्रुप क्या है, बी है, क्योंकि वहां पे एंटीजन उसके आरबीसी के सरफेस पर एंटीजन बी प्रेजेंट है, यानी वो ब्लड ग्रुप कौन सा हुआ, बी हुआ। Blood group B agglutination with antibody B, तो आप देख ही रहे हो कि यानी ब्लड ग्रुप बी बोलेंगे उसको। यानी ये थर्ड देखो, फिर यहाँ पे एंटी सीरम ए और एंटी सीरम बी दोनों में भी ब्लड क्लॉट हुआ, देखो यहाँ पे आरबीसी यानी पूरे डिस्चार्ज हो गए, यानी उसका शेप गिन पूरा बदल गया। तो यानी इसको अपन कौन सा ब्लड ग्रुप बोलेंगे, इसको ब्लड ग्रुप बोलेंगे ए और ए बी, ए बी बोलेंगे इसको ब्लड ग्रुप, क्योंकि एंटीजन ए और एंटीजन बी भी दोनों प्रेजेंट है और इसमें एंटीजन बी और एंटीबॉडी दोनों के रिएक्शन हुए और यानी दोनों भी क्लॉट हो गए। तो अपन blood group A B agglutination with both antigen A and anti and antigen B, उनके साथ रिएक्शन हुआ और दोनों के दोनों क्लॉट हो गए। तो यानी ये ए बी ब्लड ग्रुप है क्योंकि वो एंटीजन दोनों भी प्रेजेंट है उसके ब्लड में। और उसके बाद में अपन देखेंगे कि देखो एंटीजन ए में, एंटी सीरम ए और एंटी सीरम बी में कुछ नहीं हुआ, ब्लड क्लॉट ही नहीं हुआ, आरबीसी का सेम यानी शेप वैसे के वैसा है, यानी वहां पे एंटीजन वहां पे प्रेजेंटेज नहीं रहेगा ब्लड में, तभी तो नहीं हुआ, क्योंकि एंटीजन प्रेजेंट रहा होता तो यानी वहां पे, अ, ब्लड क्लॉट हो जाता, लेकिन वहां पे ब्लड क्लॉट नहीं हुआ, तो इसका मतलब यहाँ पे एंटीजन प्रेजेंट नहीं है, इसका मतलब वो ओ है, यानी ओ यानी नील, यानी यहाँ पे एंटीजन एक भी प्रेजेंट नहीं है, तो उसका मतलब वो ब्लड ग्रुप ओ है। तो अपन अभी देखेंगे कि यानी जो ब्लड ग्रुप है वो अपन ए ब्लड ग्रुप, अ, ब्लड डोनेट किसको कर सकते हैं, यानी अलग अलग ग्रुप है, कोई ए है, कोई बी है, कोई ए बी है और कोई ओ है, तो यानी ये ब्लड ग्रुप वाला किसको दे सकता है, वो किससे ले सकता है, तो अपन अभी यहाँ पे देखने वाले हैं। तो सबसे पहले जो ब्लड ग्रुप ये है उसके आरबीसी के सरफेस को मैंने आपको पहले ही बताया था कि एंटीजन ये रहेगा, क्योंकि उसको यानी ब्लड ग्रुप ये है तो, और उसके अपोजिट उसके प्लाज्मा में एंटीबॉडी बी रहेंगी, तो यानी वो किस किस को दे सकता है, तो अपन यानी किसको दे सकता है डोनेट, वो किसको दे सकता है, वो एंटी ये वाला तो ए वाले को देगा, ये वाला ए वाले को देगा, क्योंकि वो सेम वाला तो सेम वाला सभी दे सकता है। उसके बाद वो और किसको देगा, और वो ए बी वाले को देगा। आप बोलोगे सर कि अभी ए बी वाले को क्यों देगा, ए बी वालों को इसके कारण देना क्योंकि जो ए बी ब्लड ग्रुप है उसका एंटीजन क्या रहेगा, उसके पास एंटीजन ए और बी रहेगा, लेकिन उसके प्लाज्मा में एंटीबॉडी रहेंगी क्या, उसके प्लाज्मा में एंटीबॉडी नहीं रहेंगी, तो एंटीजन एंटीबॉडी रिएक्शन होंगी क्या ए के साथ, ए बी के साथ नहीं होंगी, तो यानी वो ए जो है ये ए बी को भी दे सकता है। वो भी लेगा किससे, जो ये, ये, ये ब्लड ग्रुप है वो किससे लेगा, वो लेगा एक तो सेम इससे तो लेगा अपने ए वाले ब्लड ग्रुप से, सेम वाले और इससे लेगा, और किससे लेगा, ओ वाले से लेगा। अब सर बोलेंगे ओ वाले से कैसे लेगा, ओ वाले, ओ वाला ब्लड ग्रुप यानी आप देखो ओ वाला ब्लड ग्रुप यानी क्या, ओ वाला ब्लड ग्रुप यानी जिसके, अ, आरबीसी के सरफेस पर नहीं एंटीजन ए भी नहीं रहेगा और बी भी नहीं रहेगा, वो ब्लड ग्रुप कौन सा हुआ, ओ ब्लड ग्रुप रहा। तो उसके ब्लड निकालने के बाद वो एंटीबॉडी भी, अ, इनएक्टिवेट हो जाएंगी, तो उसको एंटीजन भी नहीं रहेगा और एंटीबॉडी भी दोनों भी नहीं रहेंगे, तो यानी ओ वाला इसको दे सकता है, आपको समझा, यानी ओ वाला सभी को ए वाले को दे सकता है। और वैसे ही बी, बी वाला एंटीजन बी और एंटीबॉडी ए उसके प्लाज्मा में, और वैसे ही वो किसको डोनेट, वो तो सेम वाले को देगा और ए बी वाले को और देगा, क्योंकि वही ए बी वाले के पास क्या है, एंटीबॉडी है नहीं, तो फिर वो बी वाला ए बी वाले को दे सकेगा। वैसे सेम वाले से ले भी सकेगा और ओ से भी, ओ से भी लेगा, क्योंकि नो एंटीजन और नो एंटीबॉडी दोनों भी नहीं रहेंगे।
वैसे ये भी, ये भी यानी ए बी यानी उसके एंटीजन ए और बी दोनों भी एंटीजन आरबीसी के सरफेस पर प्रेजेंट है और एंटीबॉडी प्रेजेंट ही नहीं है। देखो ए बी में एंटीबॉडी प्रेजेंट नहीं है, यानी एंटीबॉडी प्रेजेंट ही नहीं है। अब बोलेंगे सर वहां पे एंटीबॉडी क्यों प्रेजेंट नहीं रहती? उसके एंटीजन ब्लड आरबीसी के सरफेस पर दोनों भी एंटीजन ए और बी दोनों भी प्रेजेंट है, तो उसके अपोजिट वाली एंटीबॉडी वहां पे रहेंगी क्या? अगर गलती से उसके ब्लड में रही तो ये दोनों एंटीबॉडी एंटीजन रिएक्शन होंगी और ब्लड क्लॉट होगा। इसके कारण अपने वो प्लाज्मा में इसके अपोजिट दोनों भी एंटीबॉडी ए बी में प्रेजेंट नहीं रही थी। तो किसको ब्लड डोनेट किसको करेगा वो? ब्लड डोनेट सिर्फ करेगा ए बी वाले को, वो ब्लड डोनेट सिर्फ ए बी वाले को करेगा, दूसरों को नहीं कर सकता, क्योंकि वहां पे उसके पास एंटीजन प्रेजेंट है और एंटीजन दोनों भी ए और बी दोनों भी एंटीजन प्रेजेंट है और ब्लड बाहर निकालने के बाद एंटीजन एक्टिव ही रहते हैं, एंटीबॉडी इनएक्टिव होती है। फिर वो ए बी अगर दूसरे को ऊपर देंगे वहां पे एंटीजन एक्टिव है और वहां पे दूसरे के पास क्या रहेंगी, एंटीबॉडी रहेंगी, तो एंटीजन एंटीबॉडी रिएक्शन होगी, ब्लड क्लॉट होगा। इसके कारण वो सिर्फ ए बी वाले को दे सकता है। लेकिन वो ले किसके, ले किससे सकता है? सबसे बड़ी बात, ए बी वाले के पास एंटीबॉडी है क्या? एंटीबॉडी, नो एंटीबॉडी, तो यानी वो सभी से ब्लड ले सकता है क्योंकि वहां पे रिएक्शन ही नहीं होंगे, क्योंकि उसके पास एंटीबॉडी प्रेजेंट ही नहीं है। तो यानी ओ वाले से भी लेगा वो, ए से भी लेगा, बी से भी लेगा और ए बी से भी लेगा, और यानी ये चारों से लेगा। तो उसको ही ए बी को अपन बोलते हैं यूनिवर्सल रेसिपिएंट। यानी यूनिवर्सल रेसिपिएंट यानी वो सभी ब्लड ग्रुप के सभी ब्लड ग्रुप से यानी वो ब्लड ले सकता है। इसके कारण अपन उसको ए बी को क्या बोलते हैं, यूनिवर्सल रेसिपिएंट। उसके बाद ब्लड ग्रुप ओ, अपन ब्लड ग्रुप ओ देखो, ब्लड ग्रुप ओ यानी उसके एंटीजन, अपन ओ क्यों बोलता, ओ यानी जीरो समझो, जीरो यानी वहां पे कुछ नहीं, तो यानी उसके एंटीजन यानी जो आरबीसी के सरफेस है उसके एंटीजन प्रेजेंट ही नहीं रहेंगे आरबीसी के सरफेस पर, लेकिन उसके corresponding antibody, antibody A and antibody B ये दोनों भी प्रेजेंट रहेंगे काय में, प्लाज्मा में। तो यानी एंटीजन नहीं है उसके पास, यानी बाहर निकालने के बाद कुछ टेंशन ही नहीं है ब्लड को, तो यानी बाहर निकालेंगे ब्लड और सभी को अपन दे देंगे, यानी ओ को भी देंगा, ए को भी देंगा, बी को भी देंगा और ए बी को देंगा, क्योंकि वहां पे एंटीजन है ही नहीं, यानी वहां से टेंशन ही नहीं फिर अपने को, यानी वो किसी को भी दे सकता है। उसके बाद वो किससे ले सकता है, यानी वो किससे लेगा, देखो ओ वाले के पास क्या है, एंटीबॉडी है, तो एंटीबॉडी है इसका कारण रिएक्शन हो सकता है उसके बॉडी में, तो यानी वो किससे लेगा, सिर्फ ओ वाले से लेगा, क्योंकि ओ वाला से क्यों लेगा, क्योंकि वो ओ वाले से एंटीबॉडी बाहर निकालने के बाद मर जाएंगी और सेम सेम है, तो इसके साथ ओ वाला ओ से सिर्फ ले सकता है, लेकिन दे सकता है सभी को। तो यूनिवर्सल डोनर जो है वो ओ है, यानी वो सभी को दे सकता है, यानी यूनिवर्सल डोनर ओ है और यूनिवर्सल रेसिपिएंट जो है वो ये भी है। तो यानी वो आपको सभी ये पूरा का जो पूरा चार्ट था वो अच्छे से समझाऊंगा।
तो अपन अभी अभी इस चार्ट में अपन देखने वाले हैं, अगर सपोज अगर मेरा ब्लड ग्रुप ए है, अगर मेरा ब्लड ग्रुप ए है और मैंने ब्लड ग्रुप बी वाले को अगर गलती से ब्लड दे दिया यानी गलत ट्रांसमिशन किया, अगर मैंने ए वाले को, मेरा ब्लड ग्रुप ए है और मैंने बी वाले को अगर गलती से ब्लड दे दिया तो क्या होगा? अगर मैं डोनर हूँ और वो रेसिपिएंट है, अगर ये वाला ब्लड बी वाले के बॉडी में गया तो क्या होगा? तो देखो यानी सबसे पहले एंटीबॉडी एंटीजन एंटीबॉडी रिएक्शन होंगी और एंटीजन एंटीबॉडी रिएक्शन होंगे, ब्लड होगा एग्लूटिनेशन यानी ब्लड क्लॉटिंग होगा, एग्लूटिनेशन रिएक्शन चालू होंगे, वहां से हीमोलिसिस होगा। हीमोलिसिस यानी जो आरबीसी है, यानी जो आरबीसी है यानी उसका शेप अगर ऐसा है तो यानी ये ऐसा डिसलोकेट हो जाएगा, यानी पूरा ये हीमोलिसिस होगा, यानी आरबीसी का टूटना डिस्ट्रैक्शन हो जाएगा। उसके बाद अपने को क्या होगा फिर, यानी हीमोलिसिस होने के बाद अपने को जॉन्डिस होगा, जॉन्डिस जिसको अपन पीलिया बोलते हैं, यानी जॉन्डिस होगा, कार्डियक शॉक यानी हार्ट अटैक आएगा अपने को, क्योंकि वो जो अपने कोरोनरी आर्टरी रहती है वहाँ पे थ्रोम्बोसिस फॉर्मेशन होने के कारण वहाँ पे अपने को कार्डियक शॉक आएगा। कार्डियक शॉक, शॉक आने के बाद में अपने को रेनल शटडाउन होगा, रेनल शटडाउन यानी किडनी फेल्यूर, क्योंकि अपनी जो किडनी रहेंगी उसको अच्छे से ब्लड नहीं मिलेगा, क्योंकि वो ब्लड थोड़ा थिक रहेगा, तो उसके कारण जो अपने नेफ्रॉन से बरोबर वर्क नहीं कर पाएंगे, तो उसके कारण किडनी रेनल शटडाउन यानी किडनी का काम करना पूरी तरह से बंद कर देगा और यानी इसके कारण अपनी डेथ भी हो सकती है। तो यानी कभी भी यानी अपन देखें तो ब्लड, ब्लड ग्रुप यानी जो ब्लड ग्रुप है वो यानी सही यानी ये वाला सिर्फ ये वाले को दे सकता है और ये, ये वाले को दे सकता है और ए, ए बी वाले को दे सकता है, यानी अब यानी गलत ट्रांसफ्यूजन नहीं होना चाहिए इसके कारण। अपना जो ABO blood group system है वो यानी अभी यहाँ पे पूरी तरीके से हो चुका है। लेकिन अपन देखेंगे यानी जो ब्लड ग्रुप ए है, ब्लड ग्रुप ए तो यानी ऐसे ब्लड ग्रुप या सपोज करो यानी ऐसे ब्लड ग्रुप के यानी सभी ब्लड ग्रुप के यानी बॉटल से यहाँ पे ब्लड रखा है, तो यानी ब्लड ग्रुप ए है तो उसके एंटीजन क्या रहेंगे उसमें ये रहेंगी और एंटीबॉडी क्या रहेंगी बी रहेंगी। वैसे ब्लड ग्रुप बी है तो ब्लड ग्रुप बी उसके पास में एंटीजन बी रहेंगी और एंटीबॉडी ये रहेंगी। वैसे ही ए बी ब्लड ग्रुप यानी जो अपना ए बी ब्लड ग्रुप है वहाँ पे एंटीजन ए बी रहेंगी लेकिन एंटीबॉडी वहाँ पे प्रेजेंट नहीं रहेंगी, क्योंकि यहाँ पे दोनों भी एंटीजन प्रेजेंट है तो उसके अपोजिट में नहीं रह सकते। वैसे ही अपने पास ये ब्लड ग्रुप ओ है तो ब्लड ग्रुप ओ के पास क्या है, एंटीजन ओ है और एंटीबॉडी ए बी है, यानी वहाँ पे एंटीजन एक भी नहीं है लेकिन वहाँ पे एंटीबॉडी दोनों भी है। तो यानी अपने यहाँ पे अभी ABO blood group system पूरा खत्म हो चुका है। तो अभी अपन देखने वाले नेक्स्ट आरएच फैक्टर।